हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD Job में। काफ़ी अच्छी वैकेंसी का नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जिसमें पीजीटी, TGT, PRT की वैकेंसी है। फ्रेशर बिल्कुल एलिजिबल है, आपके पास बिल्कुल भी जो है अनुभव नहीं है कहीं पर भी पढ़ाने का, आप यहाँ आवेदन कर सकते हैं। सबसे अच्छी बात क्या है कि पे स्केल जो है यहाँ पर सेवन सीपीसी के अकॉर्डिंग रहेगा और इसमें सैलरी पीजीटी के टीचर्स की 65,000, TGT में 52,000 है और PRT में 45,000 पर मंथ सैलरी रहने वाली है। GOVERNMENT Aided स्कूल है, दिल्ली ही जॉब लोकेशन रहेगी। अब देख लेते हैं बाकी जो है पूरी डिटेल्स जो कि नोटिफिकेशन में दी गई है। एप्लीकेशन फॉर्म जो है आप लोगों को ऑफिशियल वेबसाइट पर मिलेगा। यहाँ पर आप देखेंगे बंगाली सीनियर सेकेंडरी स्कूल है ये, GOVERNMENT aided linguistic minority institution. इसमें जो है जॉब लिस्ट यहाँ पर आप लोगों को नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा। एप्लीकेशन फॉर्म सेकंड नंबर पर है और एप्लीकेशन फॉर्म कैसे आपको भरना है वो आपको थर्ड नंबर पर देखने को मिलेगा एप्लीकेशन information में। ठीक है, अब चलिए देख लेते हैं डिटेल्स। तो इसमें जो है सबसे पहले पोस्ट है प्रिंसिपल की, पीजीटी बायोलॉजी की, कॉमर्स की, इंग्लिश की, पॉलिटिकल साइंस की, सोशियोलॉजी की। ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर्स में computer science, English, Hindi, maths, natural science, social science और स्पेशल एजुकेशन टीचर्स। अब देखना यहाँ पर कि जो वन से लेकर इलेवन सीरियल तक जो है सभी वैकेंसी जिसमें कोई भी आवेदन कर सकते हैं अनरिजर्व कैटेगरी के लिए है। तो इसमें जो है टीजीटी सोशल साइंस में तीन वैकेंसी हैं, जिसमें दो अनरिजर्व कैटेगरी के लिए हैं और एक जो है यहाँ पर blind and low vision candidate के लिए। मैथ्स में जो है चार वैकेंसी हैं और ये चारों की चारों जो है अनरिजर्व कैटेगरी के लिए हैं। इसमें कोई भी आवेदन कर सकता है, यूआर मतलब कोई भी आवेदन कर सकते हैं, आरक्षित नहीं है ये सीटें। असिस्टेंट टीचर जो कि PRT की है, प्राइमरी टीचर्स की, तो इसमें पंद्रह वैकेंसी हैं, चौदह जो है अनरिजर्व कैटेगरी की है और एक जो है यहाँ पर deaf and hard of hearing candidate के लिए है। म्यूजिक टीचर के लिए एक वैकेंसी है, वर्क एक्सपीरियंस टीचर के लिए एक वैकेंसी है, फिजिकल एजुकेशन टीचर की दो वैकेंसी है, एक मेल एक फीमेल की, और यूडीसी की एक वैकेंसी है, एलडीसी की एक वैकेंसी है। तो काफ़ी अच्छी वैकेंसी का नोटिफिकेशन है। और अब जो है इसमें age, qualification etcetera as per the latest recruitment rule of government aided school, directorate of education GNCT of Delhi shall be applicable. तो दिल्ली में जो भी एज क्राइटेरिया रहता है, क्वालिफिकेशन रहती है, वही यहाँ पर जो है लागू होगी। इसमें लिखा है कि सीरियल नंबर एट से फोर्टीन तक जो है ctet ज़रूरी है। अब सीरियल नंबर एट से फोर्टीन तक आप देखें, यहाँ पर यहाँ पर टीजीटी इंग्लिश यानी टीजीटी कंप्यूटर साइंस के लिए बिल्कुल भी बीएड या ctet नहीं चाहिए। टीजीटी इंग्लिश से लेकर और असिस्टेंट टीचर तक बोला है कि ctet चाहिए।
दूसरा आप देखें यहाँ पर, applicant who have passed class 10th with Bengali as a subject will be preferred, preferred for the post of principal, assistant teacher, music teacher, UDC, LDC। तो इन्होंने बोला कि PGT, TGT और PRT इनको छोड़कर जो पोस्ट हैं, जैसे प्रिंसिपल की, असिस्टेंट टीचर की, अ, PRT असिस्टेंट टीचर की भी और म्यूजिक टीचर की, UDC, LDC, इनके लिए जो है अगर आपने 10th बंगाली सब्जेक्ट से किया है तो अच्छा रहेगा, लेकिन कंपलसरी नहीं है, उनको प्रेफरेंस मिलेगी। बाकी TGT, P, अ, PGT में तो आपने किस मीडियम से पढ़ाई की है, आपने 10th में जो है बंगाली पढ़ी है नहीं पढ़ी है, कोई मैटर नहीं करता। यहाँ पर देखें, अ, one post of TGT social science, uh, reserve for PWBD candidate के लिए, एक पोस्ट TGT में सोशल साइंस में PWBD candidate के लिए रिजर्व है और एक पोस्ट जो कि असिस्टेंट टीचर PRT के लिए रिजर्व है PWBD candidate के लिए। पे स्केल तो आपको बता ही दिया है, साथ में अन्य भत्ते भी जो है इसमें शामिल रहेंगे। अब कैसे जो है अप्लाई करना है तो ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक यहाँ पर भी है और आप लोगों को वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा, उस पर आप क्लिक करेंगे, ऑफिशियल वेबसाइट पर आप पहुँचेंगे। और वहीं पर मैंने आप लोगों को अभी दिखाया भी था कि एप्लीकेशन फॉर्म के लिए लिंक दिया है, उस पर आपको क्लिक करना है। एप्लीकेशन फॉर्म को, उम, जो है अच्छे से फिल कर लेंगे। सेल्फ अटेस्टेड कॉपीज़ आपकी जितनी भी सर्टिफिकेट मार्कशीट हैं 10th के बाद से लेकर अब तक की हायर क्वालिफिकेशन तक की, उन सबको जो है फ़ोटोकॉपी करके और उनके नीचे सिग्नेचर करने हैं, तो वो सेल्फ अटेस्टेड कॉपीज़ हो जाएँगी। और क्वालिफिकेशन जैसे कि PGT टीचर्स के लिए क्वालिफिकेशन तो मास्टर डिग्री आपका सब्जेक्ट में होना चाहिए। TGT के लिए जो है बीएड वाले, अ, ctet के साथ में आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। और प्राइमरी टीचर्स के लिए जो है प्राइमरी टीचर्स के, अ, जो डिप्लोमा डिग्री है उसके साथ में ctet पेपर 1 ये चाहिए होता है। कंप्यूटर टीचर के लिए कोई भी जो है ctet या फिर बीएड की ज़रूरत नहीं है। TGT कंप्यूटर साइंस के लिए भी जो है बीएड या ctet की ज़रूरत नहीं है। बस यही। प्रिंसिपल की पोस्ट के लिए तो अनुभव चाहिए ही होता है। बाकी फ्रेशर TGT, PGT, PRT के लिए अप्लाई करेंगे। यहाँ पर देखें आपको कहाँ भेजना है, अ, the chairman Bengali senior secondary school 22A Shyamnath Marg Delhi 54। 30 अक्टूबर से पहले आप लोगों को ऑफलाइन मोड में भेजना है। रजिस्टर पोस्ट या स्पीड पोस्ट आपको करनी है, तो बिल्कुल सही तरीके से फिल करना है। जो भी इनकम्प्लीट फॉर्म होगा उसको रिजेक्ट कर दिया जाएगा, तो इसलिए आप अच्छे से देख के भरेंगे।
कैसे जो है सिलेक्शन रहेगा तो इसमें रिटन एग्जाम नहीं होगा, इन्होंने लिख दिया है only short listed applicant will be called for an interview. Interview के लिए बुलाएंगे बस। तो काफ़ी अच्छी सैलरी, सैलरी के साथ में जो है आप इस स्कूल में जॉब कर सकते हैं। ऊपर भी जो है एड्रेस दिया हुआ है, कोई परीक्षा नहीं है, केवल इंटरव्यू के बेस पर सिलेक्शन रहेगा। फॉर्म आप अच्छे से भरिएगा। ये जो है ऑफिशियल वेबसाइट का होम पेज है, बंगाली सीनियर सेकेंडरी स्कूल, और इसमें आपको बता दिया जॉब लिस्ट ये जो है यहाँ पर आप लोगों को पूरा नोटिफिकेशन और एप्लीकेशन फॉर्म एक बार आपको ओपन करके दिखा देती हूँ। ये एप्लीकेशन फॉर्म है, इसको डाउनलोड कर लेना है, प्रिंट निकालना है, उस अच्छे से फिल करना है और एड्रेस पर भेज देना है। ठीक है, इसमें कोई फीस भी नहीं लग रही है। चलिए, और भी राज्यों की वैकेंसी जैसे ही नोटिफिकेशन आता है आप लोगों को सूचित किया जाएगा। Thank you.